Welcome to next exam. आज है 2 दिसंबर 2022 और 2 दिसंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व एड्स दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एचआईवी से संक्रमित लोगों के लिए समर्थन दिखाने और इस बीमारी से जान गंवाने वाले रोगियों को श्रद्धांजलि देने के लिए हर साल 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। अच्छा, इस बार के विश्व एड्स दिवस की थीम क्या है? इस बार की थीम है equalise a call to action. क्या है? Equalise a call to action. अच्छा, 1 दिसंबर को ही इस बार बीएसएफ ने अपना अट्ठावनवां स्थापना दिवस मनाया है। बीएसएफ का स्थापना दिवस भी 1 दिसंबर को मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रसून जोशी को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो अभी उत्तराखंड सरकार ने प्रसून जोशी को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। उत्तराखंड ने सांस्कृतिक विरासत को प्रोत्साहित करने के लिए लेखक और गीतकार पद्मश्री पुरस्कार विजेता प्रसून जोशी को अपना एम्बेसडर नियुक्त किया है। ये हैं प्रसून जोशी। अब उत्तराखंड, तो ये है मैप में उत्तराखंड। उत्तराखंड की कैपिटल क्या है? देहरादून। उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर कौन है? पुष्कर सिंह धामी। और उत्तराखंड के गवर्नर कौन है? गुरमीत सिंह। अभी उत्तराखंड हाई कोर्ट को नैनीताल से हल्द्वानी शिफ्ट किया गया है। उत्तराखंड ने 9 नवंबर को अपना स्थापना दिवस मनाया। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने लखपति दीदी मेले का शुभारंभ किया। उत्तराखंड के औली मिलिट्री स्टेशन में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने शस्त्र पूजन किया था। अच्छा, रक्तदान अमृत महोत्सव में उत्तराखंड को दूसरा स्थान मिला था।
उत्तराखंड में फूलदेई त्यौहार मनाया जाता है। फूलों की घाटी उत्तराखंड में है। अच्छा, हरेला पर्व उत्तराखंड में मनाया जाता है। उत्तराखंड में जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है। ये भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है। सबसे पुराना नेशनल पार्क है, इसलिए इसका पूर्व नाम पूछ लिया जाता है। इसका पूर्व नाम है Hailey national park. Next question है, हाल ही में चीन के किस पूर्व राष्ट्रपति का निधन हुआ है? तो चीन के पूर्व राष्ट्रपति थे जियांग जेमिन, इनका भी निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये थे चीन के पूर्व राष्ट्रपति जियांग जेमिन, इनका भी निधन हुआ है। अच्छा, ये चाइना के पहले ऐसे राष्ट्रपति थे जो भारत की यात्रा पर आए थे, यानी कि भारत की यात्रा पर आने वाले पहले चाइनीज राष्ट्रपति थे जियांग जेमिन, इनका भी निधन हुआ है। अब चीन तो ये है मैप में चीन। चीन की कैपिटल क्या है? बीजिंग। चीन की करेंसी क्या है? रेनमिनबी। और चीन के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? जी जिनपिंग। चीन ने अपने अंतरिक्ष स्टेशन के लिए मेंगटियन नामक लैब मॉड्यूल लॉन्च किया है। चीन ने कोविड के खिलाफ पहला इनहेलेबल वैक्सीन लॉन्च किया। विश्व में मछली के उत्पादन में चीन टॉप पर रहा है। चीन ने सफलतापूर्वक पहली सौर वेधशाला क्वांफू वन लॉन्च की और चीन ने दो नए प्रायोगिक उपग्रह सियान 14 और सियान 15 लॉन्च किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यस बैंक ने फ्लावर्स एआरसी में कितने प्रतिशत हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया? तो यस बैंक ने अभी जेसी फ्लावर्स एआरसी में 9.9 प्रतिशत हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। जेसी फ्लावर्स ये क्या है? ये एक एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी है और इसमें 9.9 प्रतिशत हिस्सेदारी का अधिग्रहण यस बैंक ने किया है। अब यस बैंक, तो यस बैंक की स्थापना कब हुई? 2004 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? सुनील मेहता। कौन है? सुनील मेहता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के चार सैनिकों ने नंदा देवी पर चढ़ाई की है? तो अभी अपने देश भारत और अमेरिका के बीच युद्ध अभ्यास नाम का एक सैन्य अभ्यास हुआ है और ये उत्तराखंड में हुआ। और इसी सैन्य अभ्यास में अमेरिका के चार सैनिकों ने नंदा देवी पर चढ़ाई की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब अमेरिका, तो अमेरिका के प्रेसिडेंट कौन है? Joe Biden. India और अमेरिका के बीच में कौन कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती हैं? कोप इंडिया, टाइगर ट्रंप, वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास, जिसमें से युद्ध अभ्यास अभी उत्तराखंड में हुई है। अच्छा, अमेरिका ने भारत को करेंसी मॉनिटरिंग लिस्ट से हटा दिया है। अरुणा मिलर ने अमेरिकी राज्य मैरीलैंड के उपराज्यपाल का पद संभाला है।
अमेरिका और दक्षिण कोरिया ने विजिलेंट स्टॉर्म सैन्य अभ्यास का आयोजन किया और अमेरिका ने नई राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति भी जारी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ग्लोबल प्राइम सिटीज इंडेक्स में मुंबई कौन से स्थान पर रहा? तो ग्लोबल प्राइम सिटीज इंडेक्स इसमें अभी मुंबई 22वें नंबर पर रहा है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। एक संपत्ति सलाहकार फर्म है नाइट फ्रैंक, इसने संपत्तियों के रेट में वृद्धि के आधार पर ये ग्लोबल प्राइम सिटीज इंडेक्स जारी किया और इसमें मुंबई 22वें नंबर पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने S I P C O T प्रौद्योगिक पार्क का उद्घाटन किया है? तो अभी तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर ने S I P C O T प्रौद्योगिक पार्क का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इस पार्क का उद्घाटन तमिलनाडु के पेरम्बलूर जिले में हुआ है। अब तमिलनाडु, तो ये है मैप में तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन। और तमिलनाडु के गवर्नर कौन है? आर एन रवि। अभी तमिलनाडु के वन विभाग ने भारत का पहला एलिफेंट डेथ ऑडिट फ्रेमवर्क पेश किया। तमिलनाडु सरकार ने गिद्धों के संरक्षण के लिए पैनल का गठन किया। तमिलनाडु राज्य सरकार ने भारत का पहला सिलेंडर लोरेंस अभ्यारण्य अधिसूचित किया है और पेगाट्रॉन ने चेन्नई में आईफोन का निर्माण शुरू किया है। तमिलनाडु की कैबिनेट ने ऑनलाइन जुए को नियंत्रित करने की मंजूरी दी है। अच्छा, पूरे देश में मछली का सबसे बड़ा उत्पादक है तमिलनाडु। खाद्य सुरक्षा सूचकांक में तमिलनाडु टॉप पर रहा था। जल्लीकट्टू का आयोजन तमिलनाडु में किया जाता है। आदिपुरम त्योहार तमिलनाडु में मनाया जाता है और तमिलनाडु ने अभी तमिल थाई बस्तु को अपना राजकीय गीत घोषित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में the emissary of peace award से किसे सम्मानित किया गया? तो एक आध्यात्मिक गुरु हैं श्री श्री रविशंकर, इनको the emissary of peace award से सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आई स्टैंड फॉर पीस अभियान, इनका एक अभियान है आई स्टैंड फॉर पीस, इसी अभियान के दौरान इनको the emissary of peace award से सम्मानित किया गया। अच्छा, अभी राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली ट्रस्ट के अध्यक्ष के रूप में सूरज भान को नियुक्त किया गया। ओएनजीसी के अगले प्रमुख के रूप में अरुण कुमार सिंह को नियुक्त किया गया और नीति आयोग के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में अरविंद बिरमानी को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ICG advanced light helicopter M K three कहां कमीशन किया गया? तो आईसीजी यानी कि Indian coast guard advanced light helicopter M K three अभी चेन्नई में कमीशन किया गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब इंडियन कोस्ट गार्ड, तो इसकी स्थापना कब हुई? 1977 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे डायरेक्टर जनरल कौन है? बीरेंद्र सिंह पठानिया। कौन है? बीरेंद्र सिंह पठानिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने एमलान एनीमिया मुक्त लाख अभियान शुरू किया? तो अभी उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने एमलान एनीमिया मुक्त लाख अभियान शुरू किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है व्हीलर द्वीप, और व्हीलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस ये कब मनाया जाता है? एक अप्रैल को। अभी उड़ीसा सरकार ने राज्य को 2023 तक स्लम मुक्त बनाने की घोषणा की है। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना की शुरुआत की। उड़ीसा सरकार ने 10 नवंबर को बाजरा दिवस के रूप में मनाया। वाजी राहुत राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट का उद्घाटन उड़ीसा में हुआ और उड़ीसा सरकार ने बच्चों के अनुकूल पुलिस थानों की घोषणा की है। अच्छा, उड़ीसा में रसीकुलिया बीच है, गोल्डन बीच है, सुनावेडा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोठागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बाईसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिरमठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और चिल्का लेक है। अच्छा, उड़ीसा में लिंगराज टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल है और जगन्नाथ टेम्पल है। इतना आपको उड़ीसा के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने हिमालयी याक को खाद्य पशु के रूप में मान्यता दी है? तो अभी F S S A I ने हिमालयी याक को खाद्य पशु के रूप में मान्यता दी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। F S S A I यानी कि food safety and standards authority of India, इसकी स्थापना कब हुई? 2008 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरपर्सन कौन है? रीता तेवतिया। कौन है? रीता तेवतिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने नए राजस्व सचिव के रूप में कार्यभार संभाला है? तो अभी संजय मल्होत्रा ने नए राजस्व सचिव के रूप में कार्यभार संभाला। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं संजय मल्होत्रा और इन्होंने ही नए राजस्व सचिव के रूप में कार्यभार संभाला है। अच्छा, अभी प्रीति सूदन को संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी का सदस्य नियुक्त किया गया। लक्ष्मी वेंकटेश को आईएनटीयूसी कर्नाटक का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया। सेबी ने सुंदरमणि राममूर्ति को बीएसई का नया एमडी एंड सीईओ घोषित किया।
अरुण गोयल को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का चुनाव आयुक्त बनाया गया। आईओए की एथलीट कमीशन का अध्यक्ष मैरी कॉम को चुना गया और गुजरात क्रिकेट संघ का नया अध्यक्ष धनराज परिमल नाथवानी को चुना गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सुदर्शन प्रहार अभ्यास कहाँ आयोजित किया गया? तो अभी राजस्थान में सुदर्शन प्रहार अभ्यास आयोजित किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। भारतीय सेना की सुदर्शन चक्र कोर के द्वारा सुदर्शन प्रहार अभ्यास राजस्थान में आयोजित किया गया। अब राजस्थान तो ये है मैप में राजस्थान। राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर। राजस्थान की चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत। और राजस्थान के गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। अभी भारतीय सेना के दक्षिणी पश्चिमी कमान के द्वारा शत्रुनाश अभ्यास का आयोजन राजस्थान में किया गया। प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना में राजस्थान का झुंझुनू जिला टॉप पर रहा और India stone mart international exhibition के ग्यारहवें संस्करण की मेजबानी जयपुर करेगा। राजस्थान में सरिस्का नेशनल पार्क है, रणथंभौर नेशनल पार्क है, केवलादेव घाना पक्षी विहार है और मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अधिग्रहण नियमों की समीक्षा के लिए समिति गठित की है? तो अभी सेबी ने अधिग्रहण नियमों की समीक्षा के लिए समिति गठित की। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब ये समिति सेबी ने गठित की, तो सेबी की स्थापना कब हुई? 1992 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और इसकी प्रेजेंट टाइम पे चेयरपर्सन कौन है? माधवी पुरी बुच। कौन है? माधवी पुरी बुच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में परिवहन के किस साधन के लिए डिजी यात्रा सुविधा का उद्घाटन किया गया? तो अभी हवाई यात्रा के लिए तीन एयरपोर्ट्स पर हमारे नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने डिजी यात्रा सुविधा का उद्घाटन किया। और डिजी यात्रा सुविधा ये फेस रिकॉग्नाइजेशन पर बेस्ड है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब ये तीन हवाई अड्डे कौन से हैं? बेंगलुरु, वाराणसी और दिल्ली। इन तीन हवाई अड्डों पर इस डिजी यात्रा सुविधा का उद्घाटन किया गया। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में भारत और किस देश के बीच हरिमऊ शक्ति अभ्यास शुरू हुआ? तो अभी अपने देश भारत और मलेशिया के बीच हरिमऊ शक्ति अभ्यास शुरू हुआ, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते।
अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय लुसोफोन महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाएगा? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.